Hello friends, welcome to my channel. Friends देखो आज ये ब्यूटीफुल knittingpattern बनाना सीखेंगे। देखो फ्रेंड्स, ये जो knittingpattern है आप किसी भी प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें जो फंदे रखने हैं वो हमने फोर के मल्टीपल पे रखने हैं। चार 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 प्लस दो फंदे एक्स्ट्रा। पूरी सिलाई में दो फंदे एक्स्ट्रा होने चाहिए, बाकी सारे जितने भी फंदे होंगे वो चार के गुणा पे होने चाहिए। और डिज़ाइन हमारा ये एट रो का है, आठ सिलाइयों का डिज़ाइन है। ये देखिए इसकी बैक साइड उल्टी तरफ से पूरा उल्टा उल्टा देखिए इस तरह से आएगा। और ये इसकी फ्रंट साइड यानी राइट साइड है। तो चलो फटाफट से बनाना शुरू कर देते हैं।
देखो फ्रेंड्स,
मैंने इस पे बाईस फंदे डाले हैं, ट्वेंटी टू स्टिचेस, बीस फंदे तो डिज़ाइन के लिए हैं और दो फंदे एज के लिए है। डिज़ाइन स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलो शुरू करते हैं। देखो पहले हम अपना बॉर्डर तैयार कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे बॉर्डर बनाया है। बॉर्डर बनाने के बाद ही हमने डिज़ाइन शुरू करना है। फर्स्ट रो राइट साइड ध्यान से देखिएगा, सारी सिलाइयाँ आपने ध्यान से देखनी है। देखिए पहला फंदा एज है, इसे हम स्लिप करेंगे। इसके बाद तीन फंदे सीधे बनाने हैं। देखिए एक, दो, तीन फंदे सीधे बनाने के बाद चौथे फंदे को देखिए, चौथे फंदे के यहाँ से हमने देखिए सिलाई डालनी है। इस तरह से डालेंगे। यहाँ से एक फंदा हमने निकालना है ऐसे, इसे हम थोड़ा लूज रखेंगे, फिर इस फंदे को बुनेंगे। ठीक है, अब देखिए एज को छोड़ के जो ये चार फंदे हैं, इन्हीं चार फंदों को पूरी सिलाई पे हमने रिपीट करना है। फिर से देखिए चार, सॉरी तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन फंदे सीधे, चौथे फंदे पे देखिए ये जो चौथा फंदा है, चौथे फंदे के यहाँ पे हमने सिलाई डालनी है और एक लूप यहाँ से निकालना है इस तरह से। फिर इस फंदे को बुनेंगे बैक साइड से इस तरह से। ठीक है, फिर से बुनेंगे, धागा पीछे ही रखेंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन फंदे सीधे, चौथे फंदे के यहाँ पे सिलाई डालनी है, यहाँ से एक लूप निकालना है ऐसे, फिर इस फंदे को पीछे की तरफ से बुनना है ऐसे। पूरी सिलाई हमने इसी तरह से बुननी है। एक, दो, तीन फंदा सीधा, चौथे फंदे के यहाँ पे सिलाई डालेंगे और इसे इस तरह से बुनेंगे। एक लूप यहाँ से निकालेंगे और इस फंदे को बैक लूप से बुनेंगे ऐसे। फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन फंदे सीधे, देखिए चौथे फंदे के यहाँ पे सिलाई डालेंगे, एक लूप निकालेंगे और इसे पीछे की तरफ से बुनेंगे ऐसे।
लास्ट का फंदा एज स्टिच है, इसे सीधा बुनेंगे। ये हमारी फ़र्स्ट रो यहाँ पे ओवर हो गई। अब देखिए सेकंड रो बैक साइड उल्टी तरफ़ से दूसरी सिलाई, पहला फंदा हमने स्लिप करना है, ये हमारा एज स्टिच है, एक फंदा हम उल्टा बनाएँगे। और देखिए जो ये हमने लूप बनाया था, जो फंदा हमने बनाया था, उस फंदे को इस फंदे के साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, उल्टा बुनेंगे। इसके बाद तीन फंदे उल्टे बनाने हैं, एक, दो, तीन। तीन फंदे उल्टे, जो ये फंदा हमने बनाया था उस फंदे को और इसके बगल वाले फंदे को एक साथ हमने बुनना है, दो का एक करना है उल्टा बुनते हुए। फिर तीन फंदे उल्टे, देखिए सेकंड रो पूरी हम इसी तरह से बनाएँगे, तीन फंदे उल्टे, चौथे फंदे को यानी कि जो ये लूप बनाया था हमने उसे और इसके साथ वाले फंदे को एक साथ बुनना है, दो का एक करना है। फिर तीन फंदे उल्टे, इस फंदे को और इस फंदे को एक साथ बुनेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे, एक, <clears throat> दो, तीन, इस फंदे को और इस फंदे को एक साथ बुनेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे। ये हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए थर्ड रो राइट साइड, तीसरी सिलाई सीधी तरफ़ से। अब यहाँ पे हमने ये एज स्टिच है, इसके बाद हम दो फंदे सीधे बुनेंगे। पहले हमने तीन फंदे बुने थे ना, अब की बार हम दो फंदे बुनेंगे। और जो ये वाला फंदा है, इस फंदे को हमने अब की बार इस फंदे के यहाँ से हम सिलाई डालेंगे, ये धागा, ये फंदा निकालेंगे और इस फंदे को बैक लूप से बुनेंगे। इसके बाद फिर हमने फ़र्स्ट रो जैसे ही बनाना है, तीन सीधे और ये चौथा फंदा है, चौथे फंदे के यहाँ से सिलाई डाल के इस तरह से लूप बनाएँगे और एक लूप यहाँ से निकालेंगे पीछे से, फिर तीन फंदे सीधे, फिर चौथे फंदे के यहाँ से सिलाई डाल के फंदा निकालेंगे और इस फंदे को बैक लूप से बुनेंगे इस तरह से। फिर तीन फंदे सीधे, चौथे फंदे के यहाँ पे सिलाई डाल के इस तरह से फंदा बनाएँगे और एक फंदा पीछे से बनाएँगे ऐसे। फिर तीन फंदे सीधे, चौथे फंदे के यहाँ पे सिलाई डालेंगे और इसे निकाल के और दूसरा फंदा बनाएँगे सीधा। देखिए यहाँ पे अब हमारे दो फंदे हो गए हैं, दोनों को सीधा बुनेंगे। ये हमारी थर्ड रो ओवर हो गई। अब देखिए फोर्थ रो बैक साइड, चौथी सिलाई उल्टी तरफ़ से, पहला फंदा स्लिप करा। अब की बार हम यहाँ पे दो फंदे उल्टे बनाएँगे। पिछली बार एक फंदा बनाया था ना, यहाँ पे दो फंदे उल्टे। ये वाल, ये वो फंदा है जो हमने बनाया था। इस फंदे को और इस फंदे को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। फिर से हमने सेकंड रो जैसे बनाना है, तीन फंदे उल्टे और इस फंदे को और इस फंदे को दो का एक करना है उल्टा बुनते हुए। फिर तीन फंदे उल्टे, इस फंदे को और इस फंदे को दो का एक करेंगे इस तरह से। फिर तीन उल्टे, इसे और इसे इस तरह बुनेंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे, इसे और इसे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। अब यहाँ पे हमारे दो फंदे केवल उल्टे बचेंगे। देखिए, इस तरह से हमने चौथी सिलाई बनानी है। अब देखिए फिफ्थ रो, पांचवी सिलाई सीधी तरफ़ से। पहला फंदा इस तरह से स्लिप करेंगे। अब की बार एक फंदा केवल यहाँ पे सीधा आएगा। यहाँ पे हमारा एक एक फंदा घटता हुआ जाता है और इस साइड से हमारा एक एक फंदा बढ़ता हुआ जाता है। ये हमारा इस तरह से, ये देखिए इस तरह से हमारा खिसकता हुआ जाता है एक एक फंदा। यहाँ पे फंदे बढ़ेंगे एक एक और यहाँ पे एक एक फंदा घटेगा। तो देखिए अब की बार इस फंदे पे हमने लूप बनाना है ऐसे। फिर से तीन फंदे सीधे, चौथे फंदे के यहाँ से एक फंदा निकालेंगे और इसे इस फंदे को बैक लूप से बुनेंगे। फिर तीन फंदे सीधे, चौथे फंदे के यहाँ से सिलाई डालेंगे, एक लूप बनाएँगे और इस फंदे को पीछे से बुनेंगे। फिर तीन सीधे, चौथा फंदा इस तरह से बनाएँगे जैसे बनाते आ रहे थे। फिर तीन सीधे और चौथे फंदे को यहाँ से बनाएँगे ऐसे। फिर तीन सीधे। ये देखिए इस तरह से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट होगी। ठीक है, अब देखिए six row six row back side पहला फंदा हमने स्लिप करना है। अब हमने यहाँ पे तीन फंदे उल्टे बनाने हैं, एक, दो, तीन। चौथे फंदे को और इस फंदे को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे और दो का एक करेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे, दो का एक करेंगे उल्टा बुनते हुए, फिर तीन फंदे उल्टे। इस बुनाई पे हमने फ्रेंड्स केवल साइड में ध्यान रखना है, दोनों कोनों पे जब हम बुनाई शुरू करेंगे उस समय हमने ये ध्यान रखना है, एक साइड से हमारे फंदे घटते जाते हैं, एक साइड से हमारे फंदे बढ़ते जाते हैं। अब देखो यहाँ पे हमारा ये देखिए इस तरह से तिरछी तिरछी लाइन हमारी बनती हुई जाती है। ये डिज़ाइन एक एक फंदा हमारा खिसकता हुआ जाता है। अब देखिए एक फंदा हमारा केवल एज स्टिच आएगा और इस फंदे पे हमने इस तरह से बुनना है पीछे से ऐसे, और इसे एक फंदा हमने सॉरी लूप बनाना है और इस फंदे को पीछे से बुनना है। फिर से तीन फंदे सीधे, और चौथे फंदे पे ये बनाना है हमने, जैसा हम बनाते आ रहे थे। फिर तीन सीधे, एक, दो, तीन, चौथे फंदे को बनाएँगे इस तरह से। फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चौथे फंदे पे लूप बनाएँगे और इसे पीछे से बुनेंगे। फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चौथे फंदे को यहाँ से बनाएँगे और ये इस तरह से। फिर तीन फंदे सीधे, एज स्टिच भी सीधा। ये देखिए हमारी सेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए एट्थ रो बैक साइड, उल्टी तरफ़ से आठवीं सिलाई, पहला फंदा स्लिप करा। अब यहाँ पे हम चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन और चार। पांचवें फंदे को इसके साथ बुनेंगे। फिर वही तीन फंदे उल्टे, इस फंदे को चौथे और पांचवें फंदे को एक साथ बुनेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे, फिर इसे और इसे एक साथ बुनेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे, इसे और इसे एक साथ बुनेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे। अब देखिए इस फंदे को और एज स्टिच को दोनों को एक साथ बुनेंगे। ये हमारी आठ सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई और डिज़ाइन भी हमारा यहाँ पे डल चुका है। फिर से हमने फ़र्स्ट रो से रिपीट करना है। जैसे हमने पहली सिलाई बनाई थी ना, यहाँ पे एक फंदा हमने स्लिप किया था, फिर तीन फंदे सीधे बनाए थे, चौथे फंदे पे हमने डिज़ाइन बनाया था। ये हमारा अब की बार यहाँ से ये डिज़ाइन, ये वाली लाइन हमारी यहाँ पे ख़त्म हो गई है। अब की बार इस फंदे पे हमने ये डिज़ाइन बनाना है। ये डिज़ाइन हमारे यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। यहाँ पे ख़त्म होता है तो यहाँ पे शुरू दूसरा डिज़ाइन हमारा शुरू हो जाएगा यहाँ से। तो इन्हीं एट रो को फ्रेंड्स हमने बार बार रिपीट करना है। देखिए कितना इजी डिज़ाइन है। आप अपने प्रोजेक्ट पे इस डिज़ाइन को बना सकते हो। किसी भी प्रोजेक्ट पे आप इस डिज़ाइन को डालिए, बहुत खूबसूरत लगता है ये डिज़ाइन। Ladies sweater में, बेबी sweater में या गर्ल्स टॉप में आप बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको डिज़ाइन कैसा लगा। अगर आपको डिज़ाइन पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, शेयर करें दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें साथ ही साथ। Thank you for watching friends, मिलती हैं अगली वीडियो में। Bye bye.